हाय दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे गॉडलेस वेब सीरीज़ के बारे में जो कि आपको नेटफ्लिक्स पे देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर आप लोगों के पास नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन नहीं है तो ये सीरीज़ आपको फ्री में कहां पर देखने को मिलेगी वो भी मैं आपको इस वीडियो के दौरान बता दूंगा, तो टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। खैर ये सीरीज़ सजेस्ट की है मेरे एक सब्सक्राइबर जिनका नाम है Zeeshan.
Thank you so much भाई, इसी तरीके से चैनल को सपोर्ट करते रहना।
मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको टोटल सात एपिसोड देखने को मिलेंगे, जिसके हर एक एपिसोड ऑलमोस्ट इकतालीस मिनट से लेके एक घंटे बीस मिनट के, और ये सिर्फ इंग्लिश में अवेलेबल है। लेकिन बहुत सारी सीरीज वर्ल्ड में ऐसी है जो आपको हिंदी में देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन वो वर्थ वॉच है और ये बेस्ट अंडररेटेड सीरीज में से एक है, मैं आपको स्टार्टिंग में बता रहा हूँ। खैर आप बात करेंगे सीरीज के प्लॉट की, तो कहानी सेट है एटीन एटीज़ में,
इसमें जहां पर हमें नजर आते हैं फ्रैंक ग्रिफिन और उसकी गैंग। अब फ्रैंक को तलाश है रॉय गुड की, जो कि इसी गैंग का एक मेंबर था। लेकिन अब कहानी में ट्विस्ट अब आता है जब रॉय न्यू मैक्सिको के एक टाउन लेबल पहुंच जाता है। अब उसके बाद रॉय के साथ क्या कुछ होता है और कैसे फ्रैंक रॉय को ढूंढता है, ये सब कुछ जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी ये सीरीज। खैर बात करेंगे शो के कॉन्सेप्ट की। अगर आपको वेस्ट थीम पे बनाए गए शोज देखना पसंद है तो ये डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि यहाँ पर चीजों को बहुत ही हद तक रियल रखने की कोशिश की है। एटीन एटीज में जब काउबॉय थे तब उस टाइम पे उनके साथ क्या कुछ होता था, वो लोग किस तरह से सर्वाइव करते थे और उस वक्त पर वुमेन्स के साथ किस तरीके से ट्रीटमेंट किया जाता था, यानी कि बहुत सारी ऐसी चीजें देखने को मिलेगी जो आप लोगों ने इससे पहले इमेजिन भी नहीं की होगी।
लेकिन अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर सिर्फ फ्रैंक मिलर और रॉय के बीच की कहानी देखने को मिलेगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर एक ऐसा टाउन बताया जहाँ पर नब्बे परसेंट सिर्फ वुमेन्स रहती है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ के मैन कहाँ गए। अब ये सारे सवाल तो आपको ये सीरीज में देखने को मिल जाएगा। बात करेंगे शो में कैरेक्टर्स की, तो यहाँ पर आपको मल्टीपल कैरेक्टर्स देखने को मिल जाएगी जिनको इस शो में बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप किया है। हालांकि उन सारी चीज़ों के लिए शो में बहुत सारा टाइम लिया गया, लेकिन हर एक कैरेक्टर के पास्ट में क्या कुछ था और किस तरीके से प्रेजेंट में सिचुएशन चल रही है, यानी कि हर एक चीज़ को काफ़ी बारीकी से एकदम डिटेल में समझाया।
शो में आपको काफ़ी फीमेल कैरेक्टर्स देखने को मिल जाएंगे जिनको बहुत ही अच्छी तरह से इस शो में प्रेजेंट किया है।
उसके अलावा यहाँ पर बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो आपके पर्सनल फेवरेट बन जाएंगे। कि सिनेमेटोग्राफी आउटस्टैंडिंग है, सेट डिज़ाइन बहुत अच्छा है और बहुत ही बढ़िया बढ़िया लोकेशंस पे इस सीरीज़ को शूट किया है। शो का बी जी एम तो यार बहुत ही शानदार है, मतलब जितनी तारीफ करो उतनी कम है। और हर एक सीन में जब आप इसका बी जी एम सुनते हो तो वो पर्टिकुलर सीन एक अलग ही लेवल पर पहुंच जाता है। और फाइनली अगर एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर हर एक एक्टर ने बहुत अच्छा काम किया है। किसी एक का नाम लेना बहुत मुश्किल है, लेकिन जेफ डैनियल्स, जैक ओ'नील और स्कॉट मैकनरी, इन तीनों का परफॉर्मेंस मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। और कहीं ना कहीं ये तीन कैरेक्टर ऐसे इस पूरे सीरीज़ में जो आपको सीरीज़ देखने पर मजबूर भी करते हैं। उसके अलावा जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स हैं सबका काम मुझे पर्सनली अच्छा लगा। शो में आपको ट्विस्ट एंड टर्न्स भी देखने को मिल जाएंगे। साथ साथ अगर एक्शन सीक्वेंस की बात करूँ तो यहाँ पर इतने ज़्यादा एक्शन सीन्स तो देखने को नहीं मिले, लेकिन जितने भी गन फाइट सीन थे वो सबके सब बहुत ही अच्छी तरह से कोरियोग्राफ किए। और स्पेशली जो क्लाइमैक्स था, क्लाइमैक्स में जो जो चीज़ें बताई है वो थोड़ी सी वियर्ड थी, लेकिन उसको ठीक किया जा सकता था। लेकिन ओवरऑल देखा जाए एक्शन के मामले में तो ये सीरीज़ मुझे डिसेंट ही लगी। अब बात करेंगे कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की, तो यहाँ पर बस एक ही चीज़ मुझे नेगेटिव फील हुई, वो है इसकी पेजिंग। स्टार्टिंग के दो एपिसोड जो लगभग एक घंटे से भी ज़्यादा के हैं वो इतने ज़्यादा स्लो है कि जो इंडियन ऑडियंस है वो लोग इस शो को देखना तो पसंद नहीं करेंगे, लेकिन जो लोग वेस्टर्न थीम पर बनाए गए शोज़ देखना पसंद करते हैं और जिनको पता है कि मूवीज़ और वेब सीरीज़ में बहुत फ़र्क होता है, मूवीज़ ढाई घंटे की होती है जहाँ पर उनको चीज़ों को बहुत ही तेज़ी से बताना पड़ता है, लेकिन वेब सीरीज़ में मेकर्स के पास अच्छा खासा टाइम होता है, तो इस हिसाब से वो लोग चीज़ों को क्रिएट करते हैं और सिचुएशन को आराम आराम से प्रेजेंट करके ताकि व्यूअर्स को और भी अच्छी तरह से समझ में आए। अब बात करेंगे पेरेंटल गाइडेंस की, तो यहाँ पर आपको कुछ न्यूडिटी के सीन्स देखने को मिल जाएंगे, तो इस हिसाब से ये आप फैमिली के साथ बैठ के नहीं देख सकते। और मैं इस शो को रेटिंग दूंगा definitely eight point five out of ten. मुझे ये शो अच्छा लगा, कहीं से भी मैं इस शो को लेकर बोर नहीं हुआ। हाँ, हालांकि दो स्टार्टिंग के दो एपिसोड थे वो मुझे पर्सनली अनकंफर्टेबल फील हो रहे थे क्योंकि बहुत ही ज़्यादा स्लो थे, लेकिन उसके बाद शो में काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको देखकर बहुत मज़ा आने वाला है, एटलीस्ट मुझे तो आया था।
शो आपको नेटफ्लिक्स पे देखने को मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको फ्री में देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, जहाँ पर आपको मेरा टेलीग्राम अकाउंट लिंक मिल जाएगा। उस टेलीग्राम अकाउंट पे जाओ, वहाँ पर ज्वाइन करो और ये सीरीज़ फ्री में डाउनलोड कर लो।
तो यार बस इस वीडियो में इतने। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक करना। और एक बात बता दूं कि अगर आप लोगों ने इस सीरीज़ को ऑलरेडी देख चुके हो तो कमेंट में ये बता देना कि आपको कैसी लगी, क्योंकि उससे फ़ायदा ये होता है कि जो लोगों को मेरे वीडियोस पर भरोसा नहीं, आपके कमेंट से उनको सब कुछ समझ में आ जाता है। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.